Good morning students, welcome back. Hope you will be fine and healthy at your home. So let's continue our second chapter, Socialism in Europe and the Russian Revolution. In first content that we have to be completed, now we will continue second content, the Russian Revolution. अब यहाँ पर हम लोग जानेंगे रूसी क्रांति के बारे में। आप लोग जानते हैं कि रूस में भी क्रांति हुई, आपने पहले इसमें पढ़ा फ्रेंच रेवोल्यूशन के बारे में। लेकिन जब भी कोई रिवोल्यूशन होता है उसके पीछे कुछ ना कुछ कोजिज होते हैं, कुछ ना कुछ पॉलिटिकल सोशल कंडीशन होती है जिस कारण से लोग विरोध करते हैं और अपने रूलर के प्रति यानी कि एक तरह से विरोध करने का प्रयास करते हैं। तो यहाँ पर हम लोग जानेंगे रशियन रेवोल्यूशन के टू फेसेस के बारे में, यानी कि जो रूसी क्रांति वो दो चरणों में हुई। द फर्स्ट इज फेब 1917, फरवरी 1917 में हुई, और सेकंड हुई थी इसमें अक्टूबर 1917 में, अक्टूबर 1917 में। तो इन दोनों क्रांतियों को मिलाकर अगर हम कलेक्टिव रूप से बात करें तो उसी को नाम दिया गया था रशियन रेवोल्यूशन। तो जाने क्या कारण थे कि रूसी क्रांति हुई। रूसी क्रांति के दौरान रूलर कौन थे? ये रूलर थे यहाँ पर जार निकोलस सेकंड। यहाँ पर टी साइलेंट रहता है, जार निकोलस सेकंड के नाम से इनको जाना जाता है। जार निकोलस सेकंड क्यों रिस्पॉन्सिबल माने जाते हैं रूसी क्रांति के? तो let's continue about the Russian revolution, that is most important content and that is also in first part of this video you have to be know how socialism came to Europe, यानी कि Socialism यूरोप कैसे पहुंचा। Now let's continue about the Russian revolution. Okay students, be careful about this content. कब हुआ, कौन कौन सी घटनाएं हुई, that is like that what are the social and political condition, and now we will know about the economic and society of Russia in this videos, which are the country that are part of Russia. So continue. In one of the least industrialist of European state the situation was reverse. Socialist took over the government in Russia through October Revolution in 1917. कहते कि कम जो औद्योगिक विकसित देश था एक तरह से अगर हम बात करें यूरोपियन स्टेट की, वहां पर स्थिति बिल्कुल थोड़ी अलग थी। Socialist took over the government in Russia through October Revolution in 1917। कहते कि जो अगर हम बात करें समाजवादियों की, समाजवादियों ने क्या किया, अक्टूबर में रिवोल्यूशन की रूस में 1917 में, और उन्होंने गवर्नमेंट पर अपना अधिकार कर लिया, यानी कि समाजवादी जो सोशलिस्ट लोग थे उन्हीं का अधिकार हो चुका था रूस के ऊपर, और उन्होंने अपने अंडर में रूस को ले लिया। कब? अक्टूबर 1917 में। The fall of monarchy in Feb 1970 and the events of October are normally called the Russian Revolution. कहते हैं कि जो दो घटनाएं थी, एक फेब 1917 में हुई जिसमें राजा को यानी कि राजतंत्र को हटा दिया गया, एंड इवेंट ऑफ अक्टूबर, और जो अक्टूबर की घटना थी are normally called Russian revolution, उसको हम लोग एक तरह से रशियन रेवोल्यूशन का नाम देते हैं। यानी कि दो घटनाएं थी, दो इंसिडेंट थे, एक फेब 1917 में और अक्टूबर 1917 में। इनको हम लोग कलेक्टिव रूप से कहें तो इनको ही हम रूसी क्रांति का नाम देते हैं। How did this come about, ऐसा कैसे हुआ? What were the social and political condition in Russia when revolution occur, क्या सामाजिक और राजनीतिक दशाएं थी उन दिनों में, आज, उन दिनों में रूस के अंदर जिसके कारण रूसी क्रांति घटित हुई। To answer this question let's look at Russia a few year before the revolution. कहते हैं कि इन सब क्वेश्चंस का आंसर जानने के लिए आओ कुछ सालों पहले की बात करते हैं, रूसी क्रांति से पहले की बात। रूसी क्रांति हुई 1917 में, फेब 1970, अक्टूबर 1917 में। अगर हम बात करें यहाँ पर 1914 की बात करेंगे हम लोग, यानी कि क्रांति से कुछ समय पहले का बात करेंगे। रूलर कौन था यहाँ का? Tsar Nicholas second. Tsar Nicholas second ruler रहा है यहाँ का। That is most important, who was the ruler of Russia during the during the Russian revolution, रूसी क्रांति के दौरान। जैसे आपने पढ़ा था इसमें लुई सिक्सटीन फ्रेंच रेवोल्यूशन के दौरान, तो उसी तरह से रूसी क्रांति के दौरान जार निकोलस सेकंड वहां का रूलर हुआ करता था। तो आओ जाने 1914 में रशियन एम्पायर कैसा था। In 1914 Tsar Nicholas second ruled Russia and its empire. कहते कि जो रूस था उसके एम्पायर पर जो रूल करता था 1914 में कौन था? Tsar Nicholas second. That is most important question. भाई रूलर कौन था वहां का? जार निकोलस सेकंड था। Beside the territory around Moscow, कहते कि मॉस्को के अलावा जो सीमाएं थी इसकी, रूस की, the Russian empire included current day, यानी कि वर्तमान समय में जो रूसी एम्पायर है उसमें हम लोग कुछ करंट डेज में अगर हम बात करें तो फिनलैंड है, लताविया है, लिथुनिया है, एस्टोनिया है, पार्ट ऑफ पोलैंड है, यूक्रेन है एंड बेलारूस है। ये भी यानी कि कहीं ना कहीं इसकी सीमा यहाँ तक फैली हुई थी, यानी कि काफ़ी जो प्रेजेंट में अगर हम बात करें Finland, Latvia, Lithuania, Estonia, Poland और यूक्रेन और बेलारूस, ये कुछ पार्ट थे जो रूस के ही पार्ट माने जाते थे इसमें। It stretch to the Pacific and comprise today Central Asian state. कहते कि इसका जो फैलाव था पैसिफिक से लेकर यानी कि सेंट्रल जो एशिया के स्टेट है वहां तक फैला हुआ था, as well as Georgia, Armenia and Azerbaijan. The majority religion was Russian Orthodox Christianity. लेकिन जहां पर मेजोरिटी थी रूस में उन दिनों में वो किसकी थी? ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियनिटी की। That most important you must have to be outline. भी ज्यादा संख्या में लोग कौन थे? ऑर्थोडॉक्स रूढ़िवादी यानी कि जो क्रिश्चियन लोग थे वो थे ज्यादातर इसमें। Which had grown out the Greek Orthodox church. कहते कि जिनकी उत्पत्ति एक तरह से ग्रीक ऑर्थोडॉक्स चर्च से हुई थी। But the empire also included Catholic, लेकिन राज्य में और भी लोग रहते थे जिसमें कैथोलिक थे, प्रोटेस्टेंट थे, मुस्लिम थे, बुद्धिस्ट थे, लेकिन ज्यादा प्रभाव किसका था? ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियंस का। तो इनकी संख्या बहुत ज्यादा थी। That are the social and political condition about you can say Russia, which countries are part of Russia and who is the ruler of Tsar Nicholas II was the ruler of Russia. That is uh, about the Russian Revolution. Now we will study about the economy and society of Russia. आओ हम लोग यहाँ पर स्टडी करते हैं इकोनॉमी और सोसाइटी के बारे में, यानी कि रूस का समाज कैसा था, वहाँ की सोसाइटी कैसी थी, वहाँ की अर्थव्यवस्था कैसी थी। इकोनॉमी, अर्थव्यवस्था, सोसाइटी का मतलब समाज।
At the beginning of the twenty century the vast majority of Russia people were agriculturalist. कहते हैं कि अगर हम ट्वेंटी सेंचुरी की शुरुआत की बात करें तो ज़्यादातर लोग क्या काम करते थे? इकोनॉमी का मतलब अब हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटी से है तो यहाँ पर ज़्यादातर जो पॉपुलेशन थी वो एग्रीकल्चर करती थी, खेती बाड़ी करती थी, यानी कि एग्रीकल्चरिस्ट थे वो खेती बाड़ी करते थे। कितने परसेंट लोग? About 85% of the Russian empire population earn their living from agriculture. कहते कि 85% से ज़्यादा जो पॉपुलेशन थी या लगभग 85% जो पॉपुलेशन थी रूस की वो एग्रीकल्चर में लगी हुई थी, अपनी जीविका रोजी रोटी चलाने के लिए वो खेती बाड़ी करते थे वहाँ के लोग। This proportion was higher than in most European country. कहते हैं कि अगर दूसरे यूरोपियन कंट्री की हम लोग बात करें, यहाँ पर हम कंपैरिजन भी करेंगे तो उसकी तुलना में रूस में खेती बाड़ी करने वाले लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा थी। फॉर इंस्टेंस उदाहरण लेते हैं यहाँ पर हम लोग France and Germany, the proportion was between forty percent and fifty percent. कहते हैं कि अगर हम बात करें फ्रांस और जर्मनी की, यहाँ के लोगों का जो अनुपात था वो 40 से 50 प्रतिशत ही था, जबकि रशिया में देखें 85 percent. That is most important content. भाई ज़्यादातर लोग किस काम में लगे हुए थे? एग्रीकल्चर में। कितने परसेंट? 85 परसेंट लोग रूसन, रशियन। और यहाँ पर हम इंग्लैंड और फ्रांस की बात करें तो यहाँ पर मात्र 40 परसेंट और 50 परसेंट लोग ही खेती बाड़ी करते थे। ये भी यूरोपियन स्टेट्स है। In the empire cultivation product for the market as well as for their own need and Russia was a major export of grain. That is most important point. कहते हैं कि जो एम्पायर था ये अपनी मार्केट अपने खुद के लिए भी प्रोड्यूस करता था और मार्केट के लिए भी प्रोड्यूस करता था। और यहाँ तक कि रसिया उन दिनों में अनाज का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर था। एक्सपोर्टर का मतलब यानी कि वहाँ से जो अनाज था उसको निर्यात किया जाता था अदर कंट्रीज में। तो ग्रेन का सबसे बड़ा कौन था प्रोड्यूसर उन दिनों में? Russia. Russia was the major exporter of grain. That is most important point. How many percent of people are depend on agriculture? 85%. Main occupation agriculture. Now we have discussion about industry. Industry was found in pocket. कहते हैं कि उद्योगों का बहुत ही कम विकास था। 85% पीपल तो कहाँ डिपेंड करते थे? एग्रीकल्चर पे। तो उद्योग बहुत ही कम थे। Prominent industry area were Petersburg and Moscow. That is most important point. भाई जाने माने जो प्रोमिनेंट एरिया थे रूस के, पीटर्सबर्ग और मॉस्को, ये दो मतलब मेन सिटी थे जहां पर उद्योग लगे हुए थे। Craftsman undertook much of the much of the production, but large factory exist alongside craft workshop. Many factory were set up in 1890 when Russia railway network was extended. The foreign investment in industry increase. कहते कि देखो यहाँ पर क्या बताया गया कि जो क्राफ्ट पर्सन थे एक तरह से वो प्रोडक्शन करते थे, but large factory exist alongside craft workshop. लेकिन जो बड़ी फैक्ट्रियां थी वो मतलब एक साइड थी क्राफ्ट का काम करने वाले वर्कर की तुलना में। Many factories were set up In the 1890s when Russia railway network was extended. कहते कि जब 1890 के दशक में बहुत सारी फैक्ट्री सेटअप की गई रशिया में, जब रेलवे का विस्तार किया गया and foreign investment in industry increase, और जब विदेशी निवेश है जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट का मतलब विदेशी निवेश, जो बाहर से निवेश होने लगा, उद्योगों का विकास तभी हुआ 1890 के दशक में। That is most important decade in which the factory were setup in Russia. Coal production double and iron and steel output quadruple by 1900. In some area factory worker and craftsman were almost equal in number. कहते हैं कि अगर हम बात करें कोल का उत्पादन है वो डबल हो गया, आयरन और स्टील का उत्पादन है उसमें भी कई गुना वृद्धि हुई। By nineteen 1900 in some area factory worker and craftsman were almost equal in number. कहते हैं कि अगर हम 1900 के दशक की बात करें, 1900 की बात करें तो कुछ एरिया ऐसे थे फैक्ट्री वर्कर और जो क्राफ्ट पर्सन थे उनकी संख्या लगभग इक्वल हो चुकी थी। Most industries was the private property of industrialist. कहते हैं कि ज़्यादातर जो उद्योग थे वो निजी उद्योग हुआ करते थे। Government government supervise large factory ensure minimum wages and limited hour of work. कहते हैं कि यहाँ तक कि गवर्नमेंट यानी कि उनकी सुपरवाइज करती थी भाई क्या न्यूनतम मजदूरी दी जा रही है, limited limited hours of work, क्या सीमित घंटों तक काम कराया जा रहा है, यानी कि गवर्नमेंट उनकी देखरेख भी करती थी यहाँ तक कि। But factory inspector could not prevent rules being broken. लेकिन जो फैक्ट्री के इंस्पेक्टर होते थे वो नियम तोड़ने से नहीं चूकते थे, कहीं ना कहीं वो नियम तोड़ने का प्रयास करते थे। In craft unit and small workshop the worker day was sometime fifteen hour. कहते कि अगर हम बात करें क्राफ्ट का काम करने वाले जो वर्कशॉप में काम करते थे, working day was sometime fifteen hour, यानी कि उनका जो वर्किंग डे होता था वो पंद्रह घंटे का होता था। देखिए कितना लंबे समय तक उनसे काम कराया जाता था। Compromise with ten to twelve hours in factory. कहते कि कम से कम उन्हें दस से बारह घंटे फैक्ट्री में काम करना पड़ता था। Accommodation varied from room to room to dormitories. कहते कि यहाँ तक कि उनको रहने का जो स्थान वगैरह दिए जाते थे वो भी ए, मतलब कुछ को प्रोवाइड किए जाते थे और कुछ को प्रोवाइड नहीं किए जाते थे। तो यहाँ पर देखने को मिला कि वर्कर की जो कंडीशन थी जनरली अगर हम बात करें तो उनको कहीं ना कहीं एक्सप्लोर करने का प्रयास किया जाता था, बहुत लंबे समय तक उनसे काम कराया जाता था। Worker were decided social groups. कहते कि वर्कर ने अपने सामाजिक ग्रुप बनाए। Some had strong link with the village villages from which they come. कहते कि उनके बड़े ही मजबूत रिलेशन थे जिस गांव से वो आए थे। Other had settle in cities permanently. कुछ वर्कर आए तो परमानेंटली सिटीज में सेटल हो गए। Worker were divided by skill, यानी कि जो वर्कर थे उन्हें कौशल के आधार पर बांटा जाता था, भाई किस काम में एक्सपर्ट है वो। Metal work of Saint Petersburg recall Metal work considered themselves aristocracy among the worker. Their occupation demanded more training and skill. कहते हैं कि इनका जो व्यवसाय था उसके लिए ज़्यादा स्किल और ज़्यादा ट्रेनिंग की आवश्यकता थी। Women made up thirty percent of the factory labour force by 1914। कहते हैं कि वुमेन का कितने प्रतिशत काम करती थी वुमेन, 31%, यानी कि वर्क फोर्स के बाय 1914, 1914 तक। That is most important. भाई वुमेन कितने परसेंट काम करती थी फैक्ट्री लेबर के रूप में, 31%, made up 31%। But they were paid less man, लेकिन उन्हें आदमी की तुलना में जो वेजेस होती थी वो बहुत ही कम दी जाती थी। Division among worker show themselves in dress and dress and manners too. कहते कि जो डिवीजन होता था, यहाँ तक कि उनका ड्रेस और उनका जो मैनर्स होता था उसके आधार पर भी उनका डिवीजन किया जाता था। Some workers form association to help member in time of unemployment और financial hardship, but association were few. कहते कि कुछ वर्कर ने तो अपने संगठन बनाए ताकि बेरोजगारी की स्थिति में या किसी आपदा की स्थिति में मदद की जा सके, लेकिन ऐसे ऑर्गेनाइजेशन की संख्या बहुत ही कम थी। Despite division worker did not unite to strike work when they disagree with employment about a dismissal of work condition. These strikes took place frequently in textile industry during 1896, 1897 and in metal industry during 1902. कहते कि कई बार जो वर्कर्स होते थे जब वो कार्य से संतुष्ट नहीं होते थे, यानी कि उन्होंने काम करना बंद कर दिया, स्ट्राइक कर दी उन्होंने। यानी कि यहाँ पर देखें दो स्ट्राइक के बारे में हम बात करते हैं। This strike took place frequently in textile industry. Textile industry में स्ट्राइक कब की? 1896 से लेकर 1897 में। That is most important. भाई टेक्सटाइल इंडस्ट्री में भी उन्होंने हड़ताल की, जो कपड़ा उद्योग था अठारह सौ छियानवे सतानवे में। And in metal industry, metal industry में 1902, यानी कि जो धात्विक उद्योग थे वहां पर भी इन्होंने यानी कि विरोध किया, तो हड़ताल भी करना शुरू किया क्योंकि कंडीशन अच्छी नहीं थी। In the countryside peasants cultivated most of the land but mobility the crown orthodox church on large property. कहते कि गांव के अंदर भी जो पीजेंट्स थे वो खेतीबाड़ी करते थे, but mobility the crown and orthodox church on large property. लेकिन अगर हम बात करें राजा की या जो ऑर्थोडॉक्स चर्च था उसका ही ज्यादा भूमि पर अधिकार था। Like worker peasant too were divided, यहाँ तक कि जो वर्कर्स थे पीजेंट्स की तरह ही उनको भी बांट दिया गया था। They were also, they were also.